हाई गार सब्सक्राइब तो मारे चनल एंग क्लिक ता बिल आइकान सो बात करेंगे फेस डिफरेंस और पाप डिफरेंस पर सो नर्मली फिजिस्किस में फेस का मतलब है डियरेक्षिन जबके डिफरेंस का मतलब ये है कि जब हमारे पास दो कौंटीटी फो एक higher quantity हो और explain reporter quantity हो सो हम greater quantity से smaller quantity को subtract कर ले तो उसे हम difference केते हैं similarly path किसे केते है so path is actually distance path is actually distance अब अगर हम for example path में difference मालूम करना चाहते हैं so उसे हम path difference कहेंगे इसी तरह phase difference को हम represent करते हैं sigma से जबके path difference को हम represent करते हैं pi से इसी तरह phase difference direction से relate करता है so direction में कितना change है so phase का मतलब है direction और direction को जब हम measure करते हैं so direction की measurement के लिए हम दो चीज़े use करेंगे या तो हम radians use करेंगे या हम degrees को use करेंगे और जब हम phase difference की बात करें so या फिर हम radians या radians में जो difference होगी उसे मालूम करेंगे या degrees में जो difference होगी उसे मालूम करेंगे जबके path difference को normally हम measure करते हैं lambda में for example एक wave से कितना path अगर for example इसी wave को consider कर लें आप ये एक wave है इसी wave complete wave lambda के बराबर है इसके साथ अगर for example में three wave को यही पर दूसरी wave को यही पर में draw कर लेता हूँ so इसी wave का path difference क्या होगा so normally में ये lambda 1 लू लू लूँगा या लिसे में lambda 2 लू लूँगा यसी पर अगर में path difference मालूम करूँगा so dil lambda will be equal to या हम इस तरह भी लिख सकते हैं that pi is equal to lambda 1 minus lambda 2 तू दूनों एक दूसरे के बराबर है so यही पर path difference zero होगा यह में आपको आगे चल के और भी clear कर लूँगा actually face क्या है path क्या है face difference क्या है और path difference क्या है अब consider कर ले इस wave को ABC wave को यह एक complete wave है इस wave में face कितना होगा और path कितना होगा उसके बाद हम इस wave में face difference और path difference को discuss करेंगे so जैसे के आपको पता है के a complete wave बराबर होता है किसके 360 degree के complete wave किसके बराबर होता है यहाँ 0 degree यहाँ पर 90 degree यह point 180 degree का और यह point जो half truff है इसका यह वाला है such a 270 से और 270 से बढ़कर 360 तक so इसका मतलब यह है के complete wave कितने के बराबर होता है that is 360 degree का complete wave बराबर होता है so यह point A से लेकर point C तक कितने का बराबर है 360 degree का इसके इलावा मैं इस तरह भी कह सकता हूँ कि यह wave जो है बराबर है 2 pi radian के बराबर है कितना 2 pi radian के अब यही पर आप देख ले A से again C तक 2 pi radian के बराबर है so यह दोनों जहें इसका wave का क्या है यह basically इस wave का phase है so मैं यही पर इस तरह रख सकता हूँ that is its phase अब हम इस wave को path में discuss करते है in terms of path so path के लिया से यह wave किपने का बराबर है so path के लिया से यह wave complete one lambda के बराबर है so यह इस wave का क्या है यह इस wave का path है so इसका मतलब यह है के जो 360 degree हो गा वो बराबर होगा 2 pi radian के और 2 pi radian के बराबर होगा lambda के तो इसका मतलब यह है कि जो 360 और 2 pi radians है तो इसका मतलब यह है कि phase 2 pi is equal to lambda तो यह आपको बहुत important result अभी मैंने derive किया आपके लिए तक हमने बात की phase पर और path पर अब हम phase difference और path difference को समझ लेते हैं जब हम phase difference की बात करते हैं so phase difference के लिए हमें mainly considerate करने होंगे 2 waves so यहीं पर मैंने 2 waves को considerate किये है एक wave A है दूसरा wave B है इसी तरह इस wave A और wave B दोनों का जो path है so that is 2 pi और जो phase है that is 2 pi and 360 और जो path है that is 1 lambda इसी तरह अगर मैं इन में जो phase difference की बात करूँ so del phase is equal to change in phase is equal to sigma of A sigma of B so phase of A कितना है 2 pi radian phase of B कितना है that is also 2 pi radian so इसमें जो change है वो 0 radian के बराबर है इसी तरह अगर मैं degrees में मानूम करना चाहता हूँ इसका phase so यहीं पर जो A का जो path phase A का जो phase है in terms of degree that is 360 और जो wave B का जो phase है in terms of degree वो भी 360 के बराबर है 360 के so 360 minus 360 is equal to zero degree so इसका मतलब यह है कि यह दोनों wave of phase में है इसमें कोई phase difference नहीं है अब इसी wave का जो path difference होगा वो कितना होगा so path difference भी इस तरह में लेख सकता हूँ is equal to path of A minus path of B so path of A B lambda के बराबर है यहीं पर आप देख सकते हो path of B B lambda के बराबर है so that will also is equal to zeros का मतलब यह है कि जो path difference है वो भी zero के बराबर है और जो phase difference है वो भी radian के और degree में भी zero zero के बराबर है इसी तरह हम एक दूसरी wave को consider कर लेते हैं अब यहाँ पर आप इस wave को consider करें कि जो यह wave A है wave A इसका जो phase है वो 4 pi है क्योंकि 4 pi इसी वजह से है कि 1 pi जो है वो यहाँ पर यहाँ तक है और दूसरा pi जो है 2 pi जो है 2 pi मैं green की बात करा हूँ तो वो 2 pi के बराबर है तो इसका जो green wave का जो phase है वो 4 pi और 720 है और green wave का जो path है वो 2 pi है इसी तरह इसका जो phase है तो वो 2 pi और 360 degree है यहाँ पर आप देख लें complete wave 2 pi और इसका जो phase है in term of degree वो 360 degree है जैक्टे इसी wave का जो लिम्डा है path है तो वो πाई के बराबर है अब अगर हम part difference मालूम करना चाहते है या face difference तो हम simply क्या करेंगे larger quantity से small quantity को subtract करेंगे so यहाँ पर large quantity जो है वो green wave है so यही पर मैंने जो part difference मालूम किया है green wave का so part difference of a कितना है path a wave का कितना है that is 2 pi कितने का है 2 lambda का है और इसी तरह path of red wave जो के wave भी है वो कितने का है that is only 1 lambda so मैं 2 lambda से 1 lambda गर subtract करूँ so I will get only 1 lambda so that is part difference इस wave का है in terms of in terms of जो lambda में वेवलेंट में निकाल लिया इसी तरह अगर मैं यहीं पर निकालना चाहूँ face difference so face difference में हम large quantity से small quantity subject करेंगे so अगर हम degrees में मालूम करना चाहते हैं so 1 wave अगर 360 के बराबर हो so 2 waves 720 degree के बराबर होगे so 720 for the green and 360 for the red wave so मैं 720 से अगर 360 से substitute करूँ so I will get 360 phase difference in terms of degrees इसी तरह अगर मैं radius में मालूम करने चाहता हूँ एक दोनों waves का face difference so हमें पता है कि ये green complete wave का path कितने face कितने का बराबर है that is 4 pi and degrees में कितने का बराबर है 720 so यही पर जो radius में 4 pi के बराबर है और इसका जो face है red wave का so वो only 2 pi के बराबर है so मैं 4 pi से 2 pi को subtract करूँगा so I will get 2 pi radian phase difference so इसी तरह आपको mcqs में evaluate कर दिया जाएगा so I hope you like the videos for more videos please subscribe to our channel thank you very much have a good time